कांग्रेस के राष्ट्रीय नेता राहुल गांधी आज Jharkhand दौरे पर थे।
राहुल गांधी जी का आगमन हो चुका है।
राहुल ने gumla के बसिया में चुनावी रैली को संबोधित करते हुए बीजेपी को आदिवासी, बेरोजगारी, अग्निवीर समेत कई मुद्दों पर घेरा।
आप सभी लोग से आग्रह करेंगे जोरदार रूप से स्वागत। Rahul Gandhi, Rahul Gandhi, Rahul Gandhi, INDIA गठबंधन, Rahul Gandhi, Sonia Gandhi, Priyanka Gandhi, Rahul Gandhi.
राहुल बोले, नई सरकार बनते ही सरना धर्म कोड लागू करेंगे, गरीब किसानों का कर्ज माफ करने और गरीब परिवार की महिला के खाते में सालाना एक लाख रुपए यानी साढ़े आठ हजार रुपए महीने देने का वादा भी किया। राहुल बोले, सरकार बनते ही पूरे देश के किसानों का कर्ज माफ किया जाएगा। उन्होंने कहा कि उनकी सरकार बनते ही गरीब परिवारों की लिस्ट बनेगी, हर परिवार की महिला के अकाउंट में एक लाख देंगे, हर महीना आठ हजार पाँच सौ रुपए अकाउंट में जाएगा।
मित्रों, भगवान बिरसा मुंडा की धरती पर,
गांधी ने कहा कि भाजपा आदिवासियों का सम्मान नहीं कर रही है, बल्कि इस्तेमाल कर रही है।
तेलंगा खड़िया की धरती पर,
आदिवासियों के मुद्दे पर राहुल बोले, भाजपा आदिवासियों की भाषा संस्कृति कुचलना चाहती है, वे उसका संरक्षण करना चाहते हैं।
मुंडा की धरती पर, वीर भगत की धरती पर, कार्तिक उरांव की धरती पर, नीलम्बर पीताम्बर की धरती पर, भिखारी की धरती पर, konbir अल्बर्ट एक्का की धरती पर, बाबा गणपत राय की धरती पर, कालो फूलों की धरती पर और खिलवाड़ा के शहीद हमारे विजय सोरेन के धरती पर आप सभी का
जल, जंगल, जमीन आदिवासियों का है और इनका इन पर अधिकार होना चाहिए। राहुल बोले, जीएसटी में भी कई खामियां हैं, सरकार बनी तो एक टैक्स सिस्टम बनाएंगे। राहुल ने कहा कि मनरेगा में दो सौ पचास रुपए मजदूरी मिलती है, यह हमारी योजना थी। नरेंद्र मोदी इसको ठीक से लागू नहीं करते।
इस विशाल जनसभा में स्वागत है।
हमारी सरकार बनी तो मनरेगा में चार सौ रुपए मजदूरी मिलेगी।
आप सबों के बीच आदरणीय राहुल गांधी जी पधार गए हैं और मैं उनका हार्दिक अभिनंदन स्वागत करता हूं।
आशा और आंगनबाड़ी की महिलाओं की राशि दोगुनी करेंगे। किसानों का कर्जा मोदी सरकार ने माफ नहीं किया। हमारी सरकार बनी तो गरीब किसानों का कर्जा माफ करेंगे, साथ ही एमएसपी देंगे।
मैं अपने प्रभारी गुलाम अहमद मीर साहब का हार्दिक अभिनंदन और स्वागत करता हूं।
बता दें कि इस जनसभा को मुख्यमंत्री champai soren, कल्पना सोरेन और प्रदेश कांग्रेस कमेटी के अध्यक्ष Rajesh Thakur समेत अन्य नेताओं ने भी संबोधित किया था।
माननीय मुख्यमंत्री आदरणीय champai soren जी का मैं हार्दिक स्वागत करता हूं। सत्यानंद भोक्ता जो राजद के मंत्री हैं, उनका हार्दिक स्वागत करता हूं।
इससे पहले राहुल ने चाईबासा में बेरोजगारों के लिए बड़ा ऐलान किया है। INDIA गठबंधन की सरकार बनी तो सभी बेरोजगार डिग्रीधारियों और डिप्लोमाधारियों को एक साल की अप्रेंटिसशिप दी जाएगी। किसानों का कर्जा माफ होगा और किसानों के लिए कानूनी एमएसपी बनेगा।
अब मैं आग्रह करूंगा lohardaga के प्रत्याशी Sukhdeo Bhagat को धर्मा यात्रा का सक्रिय स्थल, आदिवासियों का पूजा स्थल का देने का काम करेंगे।
आंगनबाड़ी सेविकाओं दैनिक भत्ता बढ़ाएंगे। राहुल ने बीजेपी पर हमला बोलते हुए कहा कि आज युवा ठेकेदारी प्रथा में काम कर रहे हैं, चेहरा अच्छा नहीं तो नौकरी से निकाल देते हैं।
सभी लोग जोर से ताली बजाइए, जोर से।
हम सरकार में ठेकेदारी प्रथा खत्म करेंगे, पेंशन के साथ नौकरी देंगे।
माननीय राहुल गांधी का बात धन्यवाद, धन्यवाद।
अमीर परिवार के बच्चे जॉब मार्केट में जाने से पहले एक साल की नौकरी करते हैं, इसके बाद अच्छा काम करने पर उनकी नौकरी कंपनियों में पक्की हो जाती है।
आप हमारे बीच में आए हैं, निश्चित रूप से मैं जानता हूं आपकी भावना ये है कि हम आदरणीय राहुल गांधी जी को सुने।
इससे सबक लेते हुए हम हर वर्ग के ग्रेजुएट युवाओं को पहली नौकरी का अधिकार देंगे।
अपना शिकंजा में पहुंचा देता है।
बीजेपी पर हमला बोलते हुए राहुल बोले, उन्होंने बाईस उद्योगपति बनाए हैं, लेकिन हम करोड़ों आदिवासियों और दलितों की लखपति बनाएंगे।
डरना नहीं है, Jharkhand की ताकत नहीं है आपका।
बहुत बहुत धन्यवाद।
उन्होंने भाजपा के साथ साथ मीडिया को भी आड़े हाथों लिया और कहा कि मीडिया कभी भी आदिवासियों की आवाज नहीं उठाती है।
एक बार
मीडिया के बड़े बड़े एंकर में एक भी आदिवासी चेहरा आपको नहीं दिखाई नहीं देगा। भाषण के अंत में राहुल बोले, आपको निर्णय लेना है कि अडानी और मोदी की सरकार बनानी है या किसान, गरीब, दलित, पिछड़ों की। उन्होंने कहा कि उनके परिवार का आदिवासी समाज के साथ गहरा जुड़ाव रहा है। इंदिरा गांधी हमेशा आदिवासी समाज की चिंता करती थीं। हमारी सरकार बनी तो सरना कोड लागू कर देंगे। साथ ही कहा कि दिल्ली में मैं आपका सैनिक हूं, आप मुझे बताओ, मैं पूरी कोशिश करके आपका काम पूरा करूंगा। आपके जल, जंगल और जमीन की लड़ाई लड़ूंगा। वहीं जेल में बंद Jharkhand के पूर्व मुख्यमंत्री hemant soren के बारे में राहुल गांधी ने कहा कि बीजेपी ने आदिवासी मुख्यमंत्री को जेल में डाल दिया है, लेकिन hemant soren छूटेगा। इसके जवाब में भीड़ ने नारा लगाया, जेल का ताला टूटेगा, hemant soren छूटेगा।
राष्ट्रपति आदिवासी है। आपने हिंदुस्तान की राष्ट्रपति को पार्लियामेंट हाउस में देखा? नहीं देखा। आपने हिंदुस्तान की राष्ट्रपति को राम मंदिर के इनॉग्रेशन में देखा? नहीं देखा। क्योंकि आदिवासियों के लिए कोई जगह नहीं है इनके दिल में। ये आपका इस्तेमाल करना चाहते हैं, मगर इनके दिल में आपके लिए कोई जगह नहीं है। कहते हैं कि हमने आदिवासी राष्ट्रपति बनाया। अच्छा, आदिवासी राष्ट्रपति बनाया तो जब आपने पार्लियामेंट हाउस खोला तो उस राष्ट्रपति जी से क्यों नहीं खुलवाया? मोदी जी का काम नहीं है पार्लियामेंट खोलना, राष्ट्रपति का काम है पार्लियामेंट हाउस का इनॉग्रेशन करना। मोदी जी ने राष्ट्रपति जी को परे किया, राम मंदिर नहीं जाने दिया, और फिर आपसे आके वोट मांगते हैं। क्या समझ रखा है उन्होंने? क्या आप इस बात को नहीं समझोगे कि हिंदुस्तान की राष्ट्रपति का दो बार उन्होंने हिंदुस्तान के सामने, दुनिया के सामने अपमान किया है? तो ये उनकी सोच है। मध्य प्रदेश में इनके एक नेता ने आदिवासी युवा पर पेशाब किया और पूरे हिंदुस्तान में वीडियो फैला दिया। इनकी सोच बदल नहीं सकती, इनकी सोच बहुत पुरानी है। <clears throat> तो अब हम करोड़ों लाखपति बनाने जा रहे हैं। आज मैं आपको बताने आया हूं हम कैसे करेंगे। जैसे हमारी सरकार आएगी, हिंदुस्तान के सारे के सारे गरीब परिवारों की लिस्ट बनेगी। करोड़ों लोगों को नरेंद्र मोदी ने एक बार फिर गरीबी में गिरा दिया है, उनकी लिस्ट बनेगी। हर गरीब परिवार में से एक महिला का नाम चुना जाएगा। गरीब परिवारों में आदिवासी होंगे, दलित होंगे, पिछड़े वर्ग के होंगे, ज्यादा से ज्यादा आदिवासी होंगे। करोड़ों आदिवासी परिवारों के नाम आएंगे, उनमें से एक महिला का नाम चुना जाएगा। हर परिवार में से एक महिला का नाम चुना जाएगा, जैसे ही हमारी बहनें आई हैं। और फिर उन महिलाओं के बैंक अकाउंट में, करोड़ों महिलाओं के बैंक अकाउंट में साल का हजार रुपए नहीं, दस हजार नहीं, पचास हजार नहीं, सत्तर अस्सी हजार नहीं, साल का एक लाख रुपया हम डाल देंगे। आप सोचो, किसी भी, किसी भी पार्टी ने ऐसा काम किसी भी देश में नहीं किया। हम करोड़ों महिलाओं के बैंक अकाउंट में साल का एक लाख रुपया डालने जा रहे हैं भाई और बहनों।
माननीय मुख्यमंत्री champai soren जिंदाबाद, राहुल गांधी जिंदाबाद, INDIA गठबंधन जिंदाबाद, राहुल गांधी जिंदाबाद।